प्रश्राइब तो गुड़्ट मॉर्णिक स्टूडेंस अम एक्सराइब 6.1 कर रहे हैं और आज हम उसका question no.8 और 9 करेंगे उस सबसे पहले आपका question no.8 express 49 as the sum of 7 odd numbers यह जो हमने 7 question किया यह उसी का आप revision समझो कि उसमें क्या दिया था आपको numbers दिये गए थे और आपना उसका sum निकालना था लेकिन यहाँ पर क्या है आपको sum दिया गया है और आपना उसको number में express करना है ठीक है so मैंने पहले question में आपको पताया था sum of first and odd number is equal to n square जो आपके first जो odd number होंगे n mean जो तरहीं आपको number दिये जाएंगे ठीक है वो अपने count करके उताने होते हैं कितने हैं फिर उसका square कर देते हैं वो उसका sum आ जाता है तो we know that how to add 4, 1 किसका square है 7 का square है यह जो में हमारे पास n कितना आ रहा है 7 आ रहा है तो हमने 7 number लेने हैं ठीक है first odd 7 number लेने हैं 7 तक numbers नहीं लेने हैं 7 number लेने हैं ऐसा नहीं करना है आपने की बस 7 तक ले लिया आपने total 7 odd number करने हैं तो क्या आएगा first odd number हम लेंगे 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 आपने यह count करने हैं यह आपने 7 करने हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mean जो आपके first 7 odd number है उनका साम कितना होता है 49 होता है understood next आपका express 121 as the sum of 11 odd numbers ठीक है 121 इसको करेंगे हम then we know that 121 किसका स्केर है 11 का स्केर है mean and कितना gap आपके पास 11 अब आप कितने odd number लोगे 11 odd number लोगे ठीक है तो यह कितने आएंगे 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21 यह आपके first 11 odd number है जिनका साम कितना है 121 है ठीक है 12 का स्केर कितना होता है 144 होता है और 13 का स्केर कितना होता है 169 होता है तो हमने बताना है कि इन दोनों के बीच में कितने numbers है ठीक है तो हम कैसे करेंगे यहाँ पर आपके पास आ जाएगा यह एक statement है n and n plus 1 equal to 2n यह एक formula मान के चलो आपकी यह आपके पास एक formula है ठीक है इसमें n आपके पास क्या है 12 है और n plus 1 n plus 1 mean n कितना है 12 plus 1 कितना हो जाएगा 13 हो जाएगा और यह किसके equal है 2n किकुल है and आपके पास 12 वा गया n equal to 12 then 2n is equal to 2 into 12 तो हमारे पास number कितने हो जाएगे 24 ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास 12 का square और 13 का square के बीच में 24 numbers आते है same second है 25 and 26 की 25 का square और 26 का square इसके बीच में कितने numbers होंगे तो इस तरह से हमारे पास n कितना आ जाएगा 25 आ जाएगा and plus 1 कितना हो गया 26 हो गया और equal to किसके है यह 2n के equal है तो 2n कितना हो जाएगा 25 multiply 2 equal to 50 numbers इन दोनों के बीच में कितने numbers आते हैं 50 numbers आते हैं थर्द है आपके पास 99 and 100 की 99 का square और 100 का square इसके बीच में कितने numbers आएगे तो कैसे करोगे n कितना आगे आपके पास 99 and plus 1 mean 99 plus 1 कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा किसके विक्कल है 2n के विक्कल है तो 2 into n कितना आपके पास 99 तो हमारे पास number आ जाएगे 198 ठीक है यह question आपने copy में note कर लेने है प्रहुद आपके थे अचितना है तर्म आपके अपके जाएगे कितना आपके एलागे तो